हैलो दोस्तों अवस्कार स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल माई फैमली गार्डन इन होम में और दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आसा करती हूँ अच्छे होंगे स्वास्थ होंगे और आपकी गार्डनिंग जो है तो बढ़िया से चल रही होगी तो चलिए दोस्तों कर देखिए मैं टमाटर की हार्वेस्टिंग सुरू कर देती हूँ तो मैने यहां से टमाटर तोड़ना इस्टार्ट कर दिया है जैसे कि मैंने बताया था कि मेरे पहले की ग्रोब एग में लगे हुए टमाटर के प्लांट है और दोस्तों अगर अभी टमाटर लगाना चाह तब तक अगर आपका टमाटर में फूल आयरे हैं तो फिर तनी अच्छी हमें फूटिंग नहीं मिल पाती है क्यosc alleen अच्छी हमें फूल ड्रॉप हमारी फ्रोटिंग चलने वाली है कोई दिगत नहीं होती है लेकिन गर्मियों में ऐसा नहीं होता है थोड़ा सा समय का ध्यान देना होता है खासका टमाटर की पौधों में जो बेड़िटेवल सबजियां है के जो प्लांट होते हैं उनके लिए अगर आप सही टाइम से लगा है कि हम जादा गर्मी जैसे जादा गर्मी आए तब तक हमारी फ्रोटिंग लगभग पूरी हो चुकी हो तो यस तरीके से तो हमें ऐसे पौधे लगाने हैं देखिए यहां पर मैंने कुछ इतने टमाटर भी तोड़ लिये हैं और यह मेरे सारे पहले के पौधे हैं मैंने क पौधे क्योंकि पिछले साल भी हमने लगाया हुआ था जो पौधे ज्यादा लेट होते होतनी और में अच्छी हमें ग्रोथ और फ्रोटिंग देखने को नहीं मिलती है तो देखिए यहां से मैंने काफी सारे टमाटर तोड़ लिये हैं और देखिए प्लांट जो है मेरे पुराने हो गए हैं इनको मैं हटाने वाली हूं क्योंकि इन में भिंडी लगाने वाली हूं भिंडी के पौधे जो है सीड है मैंने डाल दी है हमिटी में जैसे ही भिंडी के पौध तयार होगी मैं क्योंकि मेरे हम टैरस गार्डनिंग करते हैं उतने कंटेयर हमारे जो होत जो आप कर डिए वीच इसी तरीके से करने बाले हूं कि कुछ पाद है है जो खाली हो रही है क्योंकि तोड ले रहे हुँ जितनी व्हाँ हर वेस्टिंग कर ले रही ओए हुं जैसे मटर का प्लांट है मैं इससे हारवेस्टिंघ कर ले रह रहे हुँं जितने मुझे मिल रहा है क्योंकि अब मुझे पता है कि इसमें जादा फूर्टिंग नहीं होगी भी कम होगी प гр Phot did हो गया है तो मैं इसे हटा लेती हूं और जो कुछ मुझे लग रहे हैं कि अभी इन्हें 10-15 दिन के लिए चोड़ना चाहिए पक जाएंगे और टमाटर तो पौधों को मैं 10-15 दिन का और टाइम दे दूंगी तब तक मेरे जो पौध है वो तैयार होके रेडी हो जाएगी त पौध है तो देखे यह मटर का प्लांट है आज मैं इसको भी पुरा पौधा ही निकालने वाली हूं क्योंकि इसकी मिट्टी की हम गुडाई करेंगे और जो हमारा बैस्टेज खाथ था उसको भी देखेंगे कि इसका कैसा क्या रहा अगर कम्प्लीट हुई होगी खाथ त में अच्छा होता है और इसकी ग्रोथ भी प्लांट की जो है तो यहां से लगाने के लिए मटर का प्लांट जो है लगबग हमारा अपना काम कर चुका है जतनी उसको फोटिंग देनी थी दे चुका है तो मैं इसकी आज लास्ट हार्वेस्टिंग करने के साथ साथ इसको य मुझे यहां से मटर भी मिली है टैरस गार्डन पर मटर भी बहुत अच्छी हो जाती दोस्तों उगा सकते हैं आप लोग आप मटर ऐसी चीज है जितना चाहे आप उतना उगा सकते हैं जैसे आप टमाटर है यह कुछ ऐसी सबजियां होती है जो आसानी से हो जाती हैं में केयर कम होती है जैसे कि टमाटर में ज्यादा केयर नहीं होती है मटर में ज्यादा केयर नहीं होती है और देखे दोस्तों यहां पे लगी हुई हमारी मेथी कुछ हमने मेथी डाली हुई थी आप इसके बाद ज्यादा लेट मेथी बोएंगे तो फिर इसके बाद मेथी हो तो जा पालक लगाओंगी लाल भाजी लगाओंगी लेकिन मेथी अब नहीं लगाने वाले हैं क्योंकि इसके बाद अब गर्मिया श्टार्ट हो रही है पिछले बार हमने लगाया हुआ था तो उससे बहुत सारे कीडों का टैक भी हो रहा था तो इसलिए हम नहीं लगाएंगे यह क्यां बिंटर में ज्यादा होती है आप चाहें तो लगा सकते हैं अपने सुविधा नुसार और देकिए यह देकि मेरी काफी सारे हारवेष्टिंग काफी बढ़िया हो गई है मैंने काफी यह सारे सब्जियां हार्वेष्ट की टमाटर मुझे काफी सारे मिल गए हैं तो मटर दो मेठी बही अच्छी सब्जी मेरे लिए से मिल जाती हैं मेरे kitchen garden से आप लोग देख सकते हैं दोस्तों आप लोग वीडियो तो देखते हैं लाइक नहीं करते हैं प्लीज लाइक कर दिया लाइक करते हैं अब लोग तो अच्छा लगता है और comment में बता ये कैसा लगता है तब तक लिए थाइंक्यू बाबाई हैपी गार्डिनिंग